Welcome everyone. आज मैं आपको बाल गोविंद भगत चैप्टर के प्रश्नोत्तर बता रही हूँ और आज जो प्रश्नोत्तर बता रही हूँ वो लघु प्रश्न है। इसके जो जितने भी वन लाइनर्स जो हैं उनके सभी के हमने डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको दिया है, तो आप वहाँ पर जा कर के उसके क्वेश्चंस को चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो पहला प्रश्न है वह है बाल गोविंद भगत का स्वरूप कैसा था, यानी कि वो देखने में कैसे दिखाई देते थे। तो वे मझोले कद के गोरे चिट्टे आदमी थे। दूसरा प्रश्न है, बाल गोविंद भगत की उम्र क्या थी? उनकी उम्र साठ से ऊपर की थी। प्रश्न आता है, बाल गोविंद भगत कैसे दिखाई देते थे? उनके बाल पक गए थे, लंबी दाढ़ी, जटाजूट तो नहीं रखते थे, किंतु हमेशा चेहरा सफ़ेद बालों से ढका रहता था। भगत कितने कपड़े पहनते थे? उत्तर है बहुत कम। उसके बाद जो प्रश्न आता है वह है, भगत कैसे कपड़े पहनते थे? भगत कमर में एक लंगोटी मात्र और सिर पर कबीर पंथियों की सी कनपटी टोपी पहनते थे। प्रश्न है, जब जाड़ा आता तब भगत क्या पहनते थे? एक काली कंबल वो पहना करते थे। प्रश्न है, भगत मस्तिष्क पर क्या लगाया करते थे? रामानंदी चंदन का तिलक वो लगाया करते थे। प्रश्न है, भगत गले में क्या पहनते थे? तुलसी की जड़ों की बेडोल माला पहना करते थे। बेडोल होती है जिसका कोई स्वरूप नहीं होता है। इस तस्वीर से हम बाल गोविंद भगत को क्या मान सकते हैं? इस तस्वीर से हम भगत को साधु नहीं मान सकते हैं, वे गृहस्थ थे। भगत क्या काम करते थे? उनका काम क्या था? वो खेती बाड़ी किया करते थे। बाल गोविंद भगत को हम साधु कैसे कह सकते हैं? क्योंकि साधु की परिभाषाओं पर वो खरे उतरते थे। भगत किसको साहब मानते थे? कबीर को वो साहब मानते थे। भगत अपने साहेब की किन किन चीज़ों को अपनाते थे? वे उन्हीं के गीतों को गाते थे और उन्हीं के आदेशों पर चलते थे। लोगों को कौतूहल क्यों होता है? क्योंकि वो झूठ नहीं बोलते, सबसे खरा व्यवहार किया करते थे।
किसी से दो टूक बातें करने में भी संकोच उन्हें नहीं होता था, ना ही किसी से ख्वामख्वाह झगड़ा मोल लेते थे और वो ये सब काम बड़ी बारीकी से किया करते थे। प्रश्न है, वो खेत में पैदावार होने पर क्या करते थे? वो क्या करते थे? जितना खाने के लिए चाहिए होता वो रख लेते, बाकी सब कबीरपंथी मठ में दान दे दिया करते थे। प्रश्न है, क्या सदा सर्वदा सुनने को मिलते? सुनने को क्या मिलता था? उनके मधुर गीत सुनाई देते थे। क्या सजीव हो उठते? भगत के कंठ से निकले कबीर के वे सीधे साधे पद सजीव हो उठते थे। समूचा गांव कहाँ उतर पड़ा है? पाठ में जब आप पढ़ेंगे तो आपको देखने को मिलेगा कि जब वो गाते थे तो सारा गांव खेत में आ जाता था, तो समूचा गांव खेतों में उमड़ पड़ा है। खेतों में कैसा दृश्य था? कहीं हल चल रहा था, कहीं रोपनी हो रही थी, धान के पानी भरे खेत में बच्चे खेल रहे थे। क्या चल रही है? ठंडी पुरवाई चल रही है। क्या कानों में झंकार सी उठी? कानों में झंकार सी किस चीज़ की उठी? स्वर तरंग की। यह स्वर तरंग किसकी थी? बाल गोविंद भगत की। किसका समूचा शरीर कीचड़ से लिथड़ा हुआ था? उत्तर है बाल गोविंद भगत। बाल गोविंद भगत क्या कर रहे थे? वो खेत में रोपनी कर रहे थे। भगत धान के एक एक पौधे को खेत में किस तरह से बिठा रहे थे? वो पंक्तिबद्ध बिठाया करते थे हर पौधे को खेत में, यानी कि हर पौधे को पंक्ति के रूप में बिठाया करते थे। पंक्तिबद्ध रूप, लाइन में किसी चीज़ को लगाना। वे एक एक शब्द को कैसे स्वर की ओर भेज रहे थे? संगीत के सीढ़ियों पर चढ़ाकर, जीना यानी सीढ़ियाँ। भगत कथा संगीत सुनकर खेत में खड़े लोग क्या क्या करने लगे? मेड़ पर खड़ी औरतों के होंठ कांप उठे थे, वे गुनगुनाने लगी। हलवाहों के पैर ताल से उठने लगे। रोपनी करते वाले जो लोग थे, रोपनी कर रहे थे, उनकी उंगलियां एक विशेष क्रम में चलने लगी धुन को सुन करके। प्रश्न है, थोड़ी देर पहले क्या खत्म हुआ? थोड़ी देर पहले मूसलाधार बारिश खत्म हुई थी।
प्रश्न है, कौन भगत के संगीत को कोलाहल में नहीं डुबा सका? भगत के संगीत को झिल्ली की झनकार या दुदारों की टरटर कोलाहल में नहीं डुबा सकी। क्या दिमक दिमक बज रही थी? दिमक दिमक भगत की खंजड़ी बज रही थी। जब वो गाते समय खंजड़ी को बजाया करते थे। खंजड़ी एक तरह का वाद्य यंत्र होता है। भगत क्या गा रहे थे? गोदी में प्यारा चमक उठे सखियां चीख उठे ना, ये गाना वो गा रहे थे। निस्तब्धता का क्या अर्थ है? निस्तब्धता का अर्थ होता है शांति। जब सारा संसार सोया था तब कौन जाग रहा था? भगत का संगीत जाग रहा था। कब से कब तक भगत की प्रभातियां चली? कार्तिक से फाल्गुन तक। प्रभातियां का क्या अर्थ है? जो सुबह सुबह गीत गाए जाते हैं उसे प्रभाती कहा जाता है। नदी गांव से कितनी दूर थी? नदी गांव से दो मील दूर थी। किसके मस्तिष्क पर श्रम बिंदु चमक रहा था? श्रम बिंदु होता है पसीने के बिंदु, तो उत्तर आएगा बाल गोविंद भगत। बाल गोविंद भगत की संगीत साधना का चरम उत्कर्ष कब देखने को मिला? जब उनका बेटा मृत्यु को प्राप्त हुआ तो उन्होंने गाना गाया था। संगीत की साधना उस समय भी उन्होंने की थी। उसका बेटा कैसा था? थोड़ा सुस्त था और बोदा सा यानी कमज़ोर सा था। बेटे के क्रियाक्रम में क्या नहीं किया गया? बेटे के क्रियाक्रम में तूल नहीं किया गया। ये सब जो है आपको मैंने बाल गोविंद भगत के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस बताए हैं जो आपको इस पाठ को अधिक समझने में मदद करेंगे। इसके अलावा जो अन्य पाठ हैं उनके मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है नाइन्थ के, टेंथ के, और मैं कोशिश करूँगी इलेवेंथ ट्वेल्थ के लिए भी वन लाइनर्स बनाने की। लेकिन आप मुझे ये देखिए, जो भी आपको प्रश्न नहीं आए तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। और यहाँ पर इस तरह के मैं आपको ये वाले जो क्वेश्चंस हैं, जो बड़े वाले क्वेश्चंस हैं, ये भी आपको बताऊंगी। और नेक्स्ट वीडियो तक आपको वेट करिए। तो फिर आप ये, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for watching.